जैसे मान लो तुम्हारे पास एक लाख रुपए हैं और एक लाख रुपए तुम्हारे पास तुम्हारा एकदम रोला कम नहीं हो रहा जैसे जेब में एक लाख रुपए आए पूरे बा, बालों में जेल हाल स्टाइल पिस्टाइल पूरी निकाल रखा है ठीक है? और भाई तुमने क्या काम करा? तुम दूसरे अपने दोस्तों क्या कहते हो? तेरे भाई के पास एक लाख रुपए ज़्यादा हीरो मत बनियो तुझे खरीद दूँगा। हाँ ऐसे हवाबाजी करेगा। अब भाई क्या हुआ कि उसको ना किसी के साथ जाना पड़ा और उसकी दोस्त ने उससे 25 पैसे की टॉफी खरीद ली। अब 25 पैसे की टॉफी भाई जब वो मांगेगी तो भाई उस जिसके पास एक लाख रुपए हो उसके लिए क्या होंगे? 25 पैसे बहुत कम। अब 25 पैसे जैसे ही भाई वो खरीद देता है तो इसका मतलब ये थोड़ा उसका रोला खत्म हो जाता है, या वो किसी को ये बोलता है, ओए 25 पैसे की टॉफी ना मेरे उसने दोस्त ने खरीद लिया, मेरे पास ninety nine thousand rupees ninety nine hundred ninety nine rupees seventy five पैसे बचे हैं भाई। ऐसे थोड़ा ही बोलेगा वो। अभी भी क्या करेगा वो इस रोले में, ओए तेरे भाई के पास अभी भी एक लाख रुपए हैं, यानी रोला लाख रुपए हैं, ऐसे बोलेगा वो, है ना, लाख रुपए हैं। हाँ, क्योंकि 25 परसेंट जो है एक लाख के कंपैरिजन में इतना कम है, इतना कम है कि उसको नेग्लेक्ट कर दिया उन्होंने, नेग्लेक्ट करके छोड़ दिया, है कि नहीं? हाँ, नहीं तो हाँ, अब जैसे मान लो, सही बात है, अब मान लो किसी इंसान के पास, बेचारे के पास है ही एक रुपया, और एक रुपए के चक्कर में वो कहने लगे सुनते और सुनो मेरे को प्लीज़ एक टॉफी खिला दो, तो वो एकदम कहेगा, पूरा बजट लगाएगा, यार मेरे पास ना एक रुपया ही है और तू मेरे पे पच्चीस पैसे की टॉफी खा जाएगी तो मेरे पास पिछहत्तर पैसे ही बचेंगे, मैं नहीं को आराम भाई, मेरा बजट बिगड़ जाएगा भाई, दिक्कत आ जाएगी। यानी इसका मतलब क्या हुआ कि भाई एक रुपए की तुलना में पच्चीस पैसे की अहमियत है, पर एक लाख रुपए कंपैरिजन में पच्चीस पैसे की कोई अहमियत नहीं है। तो इसी तरीके से कोई बहुत बड़ी वैल्यू होगी तो उसके कंपैरिजन में छोटी वैल्यू की कोई मतलब मतलब नहीं।